साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि अभी जो कल की मैं बात बता रहा हूँ कि जो कि आईसीएमआर का नोटिस रिलीज़ हो गया और उसके बाद बहुत सारे मेरे को ऐसे कमेंट्स आ रहे थे कि आप इसके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ करिए कि कैसे हमको इसको तैयारी करना है और क्या सिलेबस वगैरह है। तो इसी के रिगार्डिंग जो है वो मैं ये डिटेल वीडियो बना रहा हूँ। और जैसा कि अगर आप इस चैनल पे नए जुड़े हैं तो आपको मैं ये बता देना चाहता हूँ कि जब भी कोई एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई हम यह यहाँ पे बात करते हैं या कट ऑफ से रिलेटेड, ठीक है, तो ये कोई हवा में बात नहीं होती है और मतलब ग्राउंड लेवल पे हम सोच के ही बात करते हैं विथ प्रूफ के साथ। तो आज भी हम इसमें बात करेंगे कि कैसे क्या अप्रोच रखना है और डिटेल एनालिसिस करेंगे हम और आपको पूरा एक एक चीज़ हम समझाएंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे DBTJRF वाले वीडियो में आप जाके देख सकते हैं कि जैसा मैंने प्रेडिक्ट किया था और विथ एक्सप्लेनेशन के साथ कि क्यों कट ऑफ थोड़ी सी नीचे जा सकती है, तो उसी के एकदम डिट्टो कट ऑफ गई थी इस बार। तो उसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे इसकी डिटेल एनालिसिस करने वाला हूँ। तो जो भी बच्चे इसको देख रहे हैं तो बहुत ही सीरियसली एंड तक ये वीडियो को ज़रूर देखेंगे, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, जैसा कि अगर आप इस चैनल पे नए जुड़े हैं या फिर आप इस फील्ड में नए हैं तो मैं कुछ चीज़ें आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। तो वो चीज़ें मतलब इस तरीके से ऐसी हैं कि आप ऐसे समझ सकते हैं कि मतलब जो आपका जेआरएफ है, जो कि मैं बहुत सारे लेक्चर्स में कवर कर चुका हूँ कि जेआरएफ का एग्ज़ाम आप देते हैं, ठीक है। तो इंडिया में क्या है कि बहुत सारी डिफरेंट एजेंसी हैं जो अपना सेपरेट एग्ज़ाम कंडक्ट कराती हैं। तो आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं जैसे कि बहुत पहले मेडिकल का एग्ज़ाम होता था, ठीक है, मैं वहाँ से कॉन्सेप्ट को जोड़ रहा हूँ। तो पहले क्या होता था कि एक सीबीएसई अपना एग्ज़ाम कंडक्ट कराती थी, उसके अलावा हर स्टेट अपना एग्ज़ाम कंडक्ट कराते थे, ठीक है, और कुछ अपने और भी इंस्टीट्यूट्स थे जैसे एम्स वगैरह होते थे, ये अपना अलग एंट्रेंस कंडक्ट कराते थे। हालांकि सभी लोग जो होते थे वो एमबीबीएस के लिए एंट्रेंस कराते थे, ठीक है, इसके लिए एआईपीएमटी होता था, ठीक है, इसके लिए जो स्टेट लेवल के मेडिकल एग्ज़ाम होते थे पीएमटी वो होते थे, और ये एम्स का अलग एग्ज़ाम होता था। बट रिसेंट में क्या हुआ है कि इन चीज़ों को मर्ज कर दिया गया और एक कॉमन एग्ज़ाम बना दिया गया जिसको हम क्या बोलते हैं, NEET बोलते हैं, राइट। तो बस आप इसको ऐसे ही समझ लीजिए कि यहाँ पे अभी केवल मर्ज का सिस्टम नहीं आया है, ठीक है। तो इसलिए क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट एजेंसी जो है वो अपना डिफरेंट डिफरेंट पेपर कंडक्ट कराती हैं, ठीक है। वो CSIR जो कि आपकी साइंस, जो कि आप साइंटिफिक चीज़ों में जा रहे हैं तो जो मेन इंस्टीट्यूट है वो आपका यही है, ठीक है। मतलब मेन तो सभी हैं, मतलब अगर साइंस के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो जिसकी स्थापना की गई वो CSIR है, राइट। इसके अलावा जब बायोटेक्नोलॉजी का क्रेज़ आया तो जो दूसरी इंस्टीट्यूट बनी वो डीबीटी थी, और उसके पहले मेडिकल हेल्थ से रिलेटेड जो इंस्टीट्यूट थी वो आईसीएमआर थी। तो सब अपना डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम कंडक्ट कराते हैं, सबके अपने अपने डिफरेंट पेपर हैं, ठीक है।
और जो इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि CSIR की वेबसाइट पे आप जाएंगे तो इनको आपका सिलेबस मिल जाएगा, ठीक है, जो भी इनका सिलेबस है, डीबीटी का अपना सिलेबस आपको मिल जाएगा। बट आईसीएमआर के सिलेबस को लेकर एक प्रश्नवाचक चिन्ह लगा होता है कि ये कोई इनका प्रिस्क्राइब्ड स्पेसिफिक सिलेबस नहीं है जो एग्जाम में, अभी मैं आपको डिटेल में इसको मेंशन करूंगा। तो जो बच्चों के अंदर क्वेरी की जो भावना रहती है वो इसी वजह से है क्योंकि ये एग्ज़ाम थोड़ा सा अनप्रेडिक्टेबल रहता है कि इसके लिए हमें क्या अप्रोच करना है, राइट। तो ये इन्फॉर्मेशन आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड हो गई। तो अब जैसा कि आपको करना क्या होता है, करना आपको सिंपल सा यह है कि जब आप गूगल पे सिंपल सा डालेंगे, आईसीएमआर की वेबसाइट पे विजिट करेंगे, तो आप यहाँ ग्रांट सेक्शन में जाके जब आप फेलोशिप में जाएंगे, जेआरएफ में, तो इस तरीके का आपका इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी, राइट। तो ये आपका जैसे कि नोटिस आया हुआ है जो कि आपने इसके बारे में अवेयर हो चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा आपके बहुत सारे जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट हुए या जो भी चीज़ें थी वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई हैं, ठीक है। तो जो हमारे काम की चीज़ें हैं वो ये है कि हालांकि ये बहुत पहले का अपडेट है, लेटेस्ट अपडेट अभी मैं इसका प्रोस्पेक्ट पढ़ के आपको सना-, समझा दूंगा। बेसिकली क्या है कि ये एग्ज़ाम होता है पीएचडी या रिसर्च प्रोग्राम में आपको एडमिट होने के लिए आपको ये एग्ज़ाम देना होगा, ठीक है। इसके बाद ये 12 सेंटर में कंडक्ट होता है। हालांकि अब इसमें जब से कोविड का दौर आया उसके बाद से पहले ये O M R seat based exam होता था, बट अब इन्होंने इसको क्या कर दिया है, online exam, computer based exam कर दिया गया है और कुछ सेंटर को इंक्रीज कर दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं इस एग्ज़ाम पे, कैसे मैटर करती है वो मैं अभी आगे जाके इसको मैं सेपरेट जोड़ूंगा, ठीक है। साल में एक बार एग्ज़ाम होता है क्योंकि CSIR इस समय भले ही वो थोड़ा सा दिक्कत कर रहा है, बट वो अमूमन साल में दो बार एग्ज़ाम होता है, एक जून में और एक दिसंबर में। बट डीबीटी और आईसीएमआर ये ऐसे एग्ज़ाम होते हैं जो साल में केवल एक बार होते हैं। इसके बाद ये एंट्रेंस एग्ज़ाम आपको देना होता है। इसके बाद एडमिशन नोटिस जो होती है वो यूजुअली ये पुराने के अकॉर्डिंग दिया हुआ है कि जुलाई में आपको दे दिया जाएगा। वैसे भी इस बार भी आपको जुलाई में ही पता चल गया, हालांकि ये एंट्रेंस एग्ज़ाम की डेट है बट अब थोड़ा सा आगे शिफ्ट कर दिया गया है। अब जो इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जब आप इसमें से जेआरएफ होते हैं तो आप प्लेसमेंट जो आपका होगा वो आप किसी भी medical college, university, national laboratory institute में आप जा सकते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा मेरा जो बार-बार आप लोगों से यही कहना होता है कि आपको फेलोशिप से मतलब है, वो चाहे आप CSIR से ले आइए, चाहे डीबीटी से ले आइए, चाहे आईसीएमआर से ले आइए, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि तीनों ही आपको 31,000 ही रुपये देंगे, ठीक है। ये भी आपको 31,000 देगा जब आप जेआरएफ में होंगे, ये भी 31,000 देगा। तो पैसे तो उतने ही हैं, हम चाहे जिससे लें वो मैटर नहीं करता है, ठीक है, मेरे हिसाब से फ़िलहाल के लिए। बाकी ठीक है, आप डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम को और क्वालिफाई करना चाहते हैं तो उसको कर लीजिए।
ठीक है? तो पहली मानसिकता जो आपका ऐसा कुछ नहीं है कि आप किसी एक को स्पेसिफिक क्वालिफाई करेंगे तो आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे या कम पैसे मिलेंगे या ऑल ओवर वो मान्य होगा कि नहीं होगा, तो ये यूनिवर्सली एप्लीकेबल होगा, राइट। इसके बाद क्या है कि यहाँ पे आपको केवल 150 फेलोशिप आपको दी जाती है, ठीक है। इनके पास जो फेलोशिप की संख्या है वो केवल 150 है, जो कि मैं एक बार आपको और क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अगर आपको याद होगा जो मैंने डीबीटी का सेपरेट वीडियो बनाया था, वहाँ पे मैंने ये बात आपको बताई थी कि इनिशियली डीबीटी 275 फेलोशिप देता था, बट अब उनका ग्रेटर देन 400 हो गया है। इसी के अप्रॉक्स इस बार भी बच्चे जो हैं वो शायद 400 से ज़्यादा बच्चे, शायद 425 बच्चे क्वालिफाई किए हैं कैटेगरी फर्स्ट में। तो ये डीबीटी का है और CSIR भी अच्छी खासी अमाउंट में वो क्वालिफाई कराता है और साल में दो बार है तो ठीक ठाक वो भी देते हैं। बट आईसीएमआर के पास केवल 150 फेलोशिप है, जिसमें से 120 जो होता है वो लाइफ साइंस के लिए होता है और 30 जो होता है वो सोशल साइंस स्ट्रीम के लिए होता है, जो कि यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि जो 120 जो होगा वो बायोमेडिकल रिसर्च के लिए होता है, ठीक है। अब बायोमेडिकल में यहीं पर ही सारी खेल है, जो आप सिलेबस के लिए पहचान पहचानते हैं, सोचते हैं कि क्या सिलेबस होगा, तो समझ लीजिए यही आपका जो सिलेबस डिस्क्राइब्ड है, ये यही सिलेबस है आपका, ठीक है। हालांकि ये स्ट्रीम की रिसर्च की बात कर रहे हैं, तो जब ये इसमें रिसर्च कराना चाहते हैं तो ये आपकी परीक्षा भी इसी के इर्द गिर्द लेंगे, यानी कि माइक्रोबायोलॉजी, फिजियोलॉजी, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी से क्वेश्चन आएंगे, जेनेटिक्स से आएगा, ह्यूमन बायोलॉजी से आएगा, बायोटेक से आएगा, बायोकेमिस्ट्री से आएगा, इम्यूनोलॉजी जो कि आज उसका दौर चल रहा है तो उसमें से लाजमी है क्वेश्चन आना, जूलॉजी, इन्वायरमेंटल साइंस, एक आध दो क्वेश्चन आपको बॉटनी के मिल जाएंगे और वेटनरी साइंस, ठीक है। तो ये आपका एक काम की चीज हो गई है। इसके बाद जब ये रिजल्ट आता है तो दो सेपरेट लिस्ट बनती है। इसके अलावा जब आप होंगे तो आप किसी भी पीएचडी प्रोग्राम में जो कि मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी में आप क्या हो सकते हैं, इनरोल हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद validity of the fellowship awarded to candidate will be six month. हालांकि ये पुरानी चीज़ें हैं, बहुत पहले जब आप 2000 इनिशियली की अगर हम इसकी बात करें तो शायद 2018 से पहले की जो स्टोरी थी वहाँ पे अवार्ड लेटर मिलने के बाद सिक्स मंथ वैलिडिटी होती थी, बट 2019 में इसकी वैलिडिटी बढ़ाकर एक साल कर दी गई थी। मतलब जिस दिन आपको अवार्ड लेटर मिलेगा, ठीक है, समझ लीजिए अवार्ड लेटर जब आपको मिलेगा तो एक साल के भीतर में आपको इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर लेना है। लेकिन अब जो रिसेंट में है वो दो साल कर दी गई है, क्योंकि कोविड की वजह से इंटरव्यू नहीं कंडक्ट हुए, बच्चों को प्रॉब्लम हुई, तो अब जो है ये दो साल कर दी गई है, राइट। हालांकि सबसे कम वैलिडिटी पहले इसी की होती थी, डीबीटी और आईसीएमआर में तो पहले से ही ज़्यादा टाइम की वैलिडिटी आपको दी जाती है। तो ये इसका एक कह सकते हैं कि माइनस पॉइंट ही कहूँगा, क्योंकि आपको जल्दी ही ज्वाइन करना होता है। हो सकता है आपका रिजल्ट ऐसे टाइम पॉइंट पे आया जिस साइंटिस्ट के अंतर्गत आप ज्वाइन करना चाहते हैं वह वैकेंसी नहीं है या आप शॉर्टलिस्ट नहीं हुए, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होती थी, बट अब कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वैलिडिटी जो है वो बढ़ा के दो साल कर दी गई है। तो ये भी इसका जो ड्रॉबैक था वो ख़त्म कर दिया गया है, तो बहुत ही अच्छा एग्जाम है। इसके बाद हंड्रेड कैंडिडेट ये और भी सेलेक्ट करते हैं जो कि फंडेड प्रोजेक्ट के लिए होते हैं, ठीक है, अनदर 100 कैंडिडेट। तो हालांकि ये जो बात है ये इनके मूड पे डिपेंड करता है, जैसे कि पिछले साल इन्होंने प्रोजेक्ट में दिया लेकिन शायद बीच में एक साल उन्होंने नहीं दिया था, प्रोजेक्ट में बच्चों को नहीं लिया है, तो वो आगे भी मैं क्लियर कर दूंगा। तो ये किसी चीज़ के लिए बाध्य नहीं है। बाकी जो 120 फेलोशिप है वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है, कभी वो 130 बच्चों को क्वालिफाई कर देते हैं, कभी 115, तो वो चीज़ें चलती रहती हैं। बाकी आपको जो फेलोशिप का अमाउंट मिलता है वो 31,000 है। कंटीजेंसी ग्रांट भी मतलब आपको अपने सामान वगैरह रिसर्च से संबंधित खरीदने के लिए 20,000, जो सारे सब चीज़ों पे एप्लीकेबल है, मतलब CSIR में भी वही चीज़ है। तो ये स्टोरी होती है। एज लिमिट की, एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो आपके पास पीजी डिग्री होना चाहिए, ठीक है, एमएससी होना चाहिए बेसिक साइंस के साथ। एज लिमिट जो है वो आपका 28 ईयर है, जो कि जनरल कैटेगरी के लिए है। बाकी 5 साल का रिलैक्सेशन रिमेनिंग और 3 साल का रिमेनिंग जो है वो ओबीसी को दिया जाता है। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ आपके काम का है कि मेथड ऑफ सिलेक्शन, तो स्कीम ऑफ टेस्ट जो है वो एक पेपर होगा जो 2 घंटे का होगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अभी तक जो आप चीज़ों को पढ़ रहे थे, ठीक है, जो आप देख रहे थे, उसमें क्या हो रहा था कि चाहे वो CSIR का एग्ज़ाम हो या डीबीटी का एग्ज़ाम हो, आप 3 घंटे के लिए एग्ज़ाम देने जाते थे, मतलब 3 घंटे का पेपर होता था। बट यहाँ पर जो पेपर है ये केवल 2 घंटे का है आईसीएमआर का। तो ये भी एक मतलब बहुत ही डिसाइडिंग फैक्टर होता है, क्योंकि यहाँ पे आपको वो मतलब यहाँ पे तो आपको काफ़ी चॉइस मिलती है क्वेश्चन की। CSIR में अगर आप स्ट्रेटजी बना के डालते हैं तो आपके पास चॉइस रहती है। यहाँ पर भी चॉइस है, यहाँ पर भी चॉइस है, बट यहाँ पे समय जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, बट यहाँ पे समय ड्यूरेशन जो है वो कम कर दिया गया है, यानी कि आपको तुरंत डिसीजन लेना है कि मुझे ये क्वेश्चन पे आंसर टिक करना है या नहीं करना है, राइट। तो ये एक इसका डिफरेंट पैटर्न हो गया एग्जाम का, ठीक है। इसमें 2 सेक्शन होते हैं, एप्टीट्यूड सेक्शन जो होता है उसमें 50 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, जो कि scientific phenomena, everyday life, general science और कॉमन स्टैटिस्टिक के बेस पर होते हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो होते हैं वो कंपलसरी होते हैं, all these question would be compulsory with each question carrying 1 mark. लेकिन ये बात समझिएगा कि कंपलसरी का मतलब ऐसा नहीं है कि आपको करने ही करने हैं, राइट, मतलब आप छोड़ भी सकते हैं। कंपलसरी का मतलब यह है कि यहाँ पे जो सेक्शन ए है और सेक्शन बी, तो सेक्शन ए में जो आपके 50 क्वेश्चन है, अगर आपको आता है तो आप 50 के 50 अटेम्प्ट कर सकते हैं, राइट। लेकिन कोई बाध्य नहीं है कि आपको ये चीज़ें होती थी, बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसी प्रॉब्लम हुई है कि कंपलसरी समझ लिया तो उसको पूरा ही टिक करके चले आए, ठीक है। तो एक मिसनॉमर ये आपको दूर करनी है। फिर क्या है कि जो आपका सेक्शन बी होता है वो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा, लाइफ साइंस या सोशल साइंस। सोशल साइंस से आपको मतलब नहीं है, आपको केवल लाइफ साइंस का पेपर करना है। इसमें आपके पास 100 क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आपको 75 अटेम्प्ट करने होते हैं, राइट। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो आपके क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, जो कि आप देख सकते हैं, मान लीजिए कि यहाँ पे 100 क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं, लेकिन आपको केवल 75 अटेम्प्ट करने होते हैं। 25 क्वेश्चन आप यहाँ पे छोड़ सकते हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है इस एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो गई। निगेटिव मार्किंग यहाँ पे 0.25 होती है, हालांकि थोड़ा सा मतलब मैं बहुत ज़्यादा इसको नहीं कहूँगा कि बहुत बड़ा निगेटिव मार्किंग है, तो थोड़ा बहुत आप रिस्क ले सकते हैं अगर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन पे मुझे ए, मतलब मैं 90% श्योर हूँ और 10% में प्रॉब्लम है, तो शायद मैं CSIR के लिए नहीं बोलूँगा कि आप वहाँ पे रिस्क लीजिए, बट यहाँ पे आप 0.25 की निगेटिव में आप रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे कोई हिंदी इंग्लिश का चक्कर नहीं है, क्वेश्चन पेपर जो होगा वो आपको केवल इंग्लिश में मिलेगा। इसके अलावा जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि जो final result will be based on aggregate of 55% mark जो होगा वो both section for general category and OBC की, जनरल कैटेगरी और ओबीसी के लिए, और 50% जो होगा वो आपका एससी एसटी और फिजिकली हैंडीकैप कैटेगरी के होता है। तो इस बात को मैं बहुत अच्छे से यहाँ पे आपको समझा देता हूँ कि एक्चुअल में होता क्या है। हालांकि यहाँ के संदर्भ में एक नोटिस भी आई थी जो पिछली बार थोड़ा सा यहाँ पे वेरिएशन किया गया है, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये जब पिछली बार का एग्जाम था तो फॉर्म रिलीज होने के कुछ दिन बाद यहाँ पे एक नोटिस लाई गई आईसीएमआर की तरफ से, और उन्होंने ये कहा कि जो आपका ओबीसी कैटेगरी है उसके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो भी 50% कर दिया गया, और स्कीम ऑफ एग्जाम मतलब आपका जो एग्जाम में भी आप जो कर रहे हैं उसमें 50% जो होगा वो आपका क्वालिफाइंग मार्क होगा, पहले ये 55 था। तो हालांकि वो वेबसाइट अभी पूरे तौर पे अपडेट नहीं हुई है, तो उसको 55 से 50 कर दिया गया है। अब इसको थोड़ा समझ लीजिए कि 55 से 50 किया गया है, ये 55 का मतलब क्या है, बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होती है। तो पहली इंपॉर्टेंट जो आपको मिसनॉमर दूर करना है कि आपको बोथ ऑफ सेक्शन बोला गया है, ठीक है। ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है बच्चों में। जैसे आपका section A plus section B, ये दोनों मिला के आपका ओवरऑल 55% मार्क्स या 50% मार्क्स रिस्पेक्टिव कैटेगरी के लिए होना चाहिए जब आप एंट्रेंस देंगे, ठीक है। क्योंकि बहुत बच्चों में ऐसी प्रॉब्लम होती थी कि मतलब समझने में फेर होता था, तो वहां पे ए और बी बोल दिया जाता था कि दोनों ही सेक्शन में आपको 55 लाना है, जिससे बच्चे बहुत निगेटिव करते थे, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, ओवरऑल आपको 55% मार्क्स लेकर आना है, ठीक है। और ये सभी चीज़ों पर आप किसी भी एग्जाम में जाएंगे, अगर आप CSIR भी दे रहे हैं तो आपका ऐसा नहीं है कि आपका ए सेक्शन है, बी सेक्शन है, सी सेक्शन है तो सब में आपको क्वालिफाई करना है। भाई ओवरऑल करना है, तुम चाहे सेक्शन ए अगर आपको नहीं आता आप 0 नंबर लेकर आओगे तो भी आप क्वालिफाई हो जाओगे अगर आप बी और सी अच्छा करोगे। तो ये सब चक्कर भूल जाओ कि मतलब क्या बोलते हैं कि हर इंडिविजुअल में अच्छी परफॉर्मेंस करना। भाई अगर आपको नहीं आता है तो वो टाइम को आप अपने सब्जेक्ट पे लगा लो, राइट।
तो पहली चीज़ तो आपको ये दूर कर दिया मैंने कि ओवरऑल आपके 55% मार्क होने चाहिए। अब ये 55% जो ये मार्क है इसका मतलब क्या है, तो इसको समझने के लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये 2022 का डीबीटी का रिजल्ट है, ठीक है, बहुत ध्यान से समझिएगा। जैसे कि क्या है कि ये रिजल्ट है कैटेगरी फर्स्ट है, इसमें अनरिजर्व की कट, कट ऑफ 62% है, ईडब्ल्यूएस की 54% है। तो आईसीएमआर कहता है कि मतलब जो उन्होंने एंट्रेंस लिया है, इस बात को ध्यान से समझिएगा, एंट्रेंस लिया है उसमें आपके 55% मार्क्स होने ही चाहिए। मतलब कि जो कट ऑफ का मतलब तो यही होता है ना कि जो लास्ट बच्चे ने क्वालिफाई किया उसके ये परसेंटेज हैं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर ईडब्ल्यूएस के 54.33 लास्ट बच्चे का कट ऑफ है तो ये इस बच्चे को जेआरएफ नहीं मानेंगे, ठीक है। अब इससे भी अगर सरल भाषा में अगर आपको समझने की इच्छा है तो मैं ऐसे एक्सप्लेन कर देता हूँ कि मान लीजिए कि अगर 100 बच्चों ने, मतलब मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ कि अगर 100 बच्चों ने पेपर दिया, ठीक है, अब 100 में तो 55% का मतलब 55 ही होगा, ठीक है, और 100 के 100 बच्चों का नंबर 54 नंबर आ रहा है, 54 या उससे बिलो आ रहे हैं, तो आईसीएमआर कहता है कि मैं इनको क्वालिफाई नहीं मानूँगा। हालाँकि ऐसी कंडीशन अगर CSIR और डीबीटी के सामने होती तो वो कहता कि ये जो 54 नंबर लाने वाला बच्चा है ये मेरा टॉपर है, ठीक है, ये इनके नज़र में टॉपर होता, बट आईसीएमआर कहता है कि भैया मैं इनको नहीं मानता हूँ, ठीक है, और ये एग्ज़ाम मैंने कंडक्ट करा लिया, अब मैं किसी को फेलोशिप नहीं दूँगा, तो ये जीरो फेलोशिप कर देंगे। हालाँकि ऐसी कंडीशन नहीं होती है, ये बहुत रेयर, रेयर क्या मतलब धरती वीरों से खाली नहीं है, तो नंबर लाने वाले बच्चे लाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है तो 55% के नीचे आप काउंट ही नहीं किए जाएँगे। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जब आप इस पेपर को सॉल्व करेंगे तो आपको क्या करना है, अगर आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, फिलहाल अगर जनरल ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 55 और ओबीसी और वो लोगों को क्या करना है कि पहले इस पेपर से आप 55% कर लो भैया, फिर उसके बाद सोचना क्या करना है, ठीक है। अगर आपने 54% जितना भी बनता हो, ठीक है, आप इसको एक बार कैलकुलेट कर लीजिएगा कि कितने बनेंगे। मान लीजिए कि शायद मैं भी हल्का सा मैं इसको देख के आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपके 125 मार्क्स हैं, तो अगर 125 ये आपका ओवरऑल मार्क्स होगा, अगर आप इसका 55% निकालते हैं तो 68 नंबर के अप्रॉक्स आएगा, 68.75। तो इतने नंबर के भैया क्वेश्चन आप कर लीजिएगा, 70 नंबर का तो पेपर आपको करना ही करना है सही सही, फिर आप सोचिएगा कि हमें क्या करना है, ठीक है।
समझ में आ गई बात? क्योंकि अगर आपने सोचा कि नहीं भाई मैं 68 नंबर का मेरा हो रहा है, मैं छोड़ के चला हूँ, तो भैया वो 68 नंबर पे आप क्वालिफाई नहीं करेंगे, भले ही आप टॉप कर रहे हो, ठीक है? तो वैसे ऐसी कंडीशन तो नहीं आएगी, बट फिर भी आपका जो पहला टारगेट होगा वो ये होगा कि कैसे भी करके मुझे इस पेपर में 70 नंबर का क्वेश्चन कर ले जाना है, मतलब ये जो है 68.75। फिर हम उसके बाद देखेंगे कि आपको बताएंगे कि आपको कितने नंबर गेन करने चाहिए, ठीक है? तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो गई है आपके लिए कि जो मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया, ठीक है? जो मैंने कट ऑफ के माध्यम से आपको समझा दिया कि आईसीएमआर में एग्जैक्ट इसका मीनिंग क्या है, ठीक है? तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद जो टेस्ट में एप्टीट्यूड, लाइफ साइंस, वही सारी प्रॉब-, वही सारी चीज़ें दी गई हैं। इसके अलावा मैंने थोड़ा सा भी, हालांकि पर 2 दिन बाद से तो वेबसाइट एक्टिव हो जाएगी, बट मैंने ये पुराने जो आईसीएमआर का 2021 का था तो मैंने उसके ICMR-JRF प्रोस्पेक्ट्स को डाउनलोड किया और वहाँ से भी मैंने कुछ चीज़ें निकाली हैं जो आपके काम के लिए है, तो वो आप देख सकते हैं। तो जैसे कि वो आपको जो देखना है उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो ये है कि सिंपल सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे वैसे ही दी गई है, जैसे ऐसा ही लगभग आपका फिर से ऐसे ही होगा, ठीक है। तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, तो इन्फॉर्मेशन तो वही सारी हो गई है, बट जो रिसेंट में जो वेरिएशन आए हैं वो आपके लिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि 150 फेलोशिप वाला मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसके अलावा 100 कैंडिडेट को ये सेलेक्ट करते हैं जो कि प्रोजेक्ट वगैरह के लिए होते हैं, ठीक है। वैलिडिटी ऑफ द रिजल्ट जो मैं बता रहा हूँ कि अब इन्होंने 2 साल का कर दिया है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई आपके लिए। इसके बाद प्रोसीजर ऑनलाइन होगा, ये सारी चीज़ें वो आपका जब भी प्रोस्पेक्ट्स आएगा तो मेंशन रहेगा। सिलेबस की अगर हम बात करते हैं तो ये वही बोलते हैं प्रिस्क्राइब्ड बाय यूजीसी, ठीक है। यूजीसी को बोल दिया, अब यूजीसी का आप ढूंढते रहिए कि क्या सिलेबस है, ठीक है। और एक सैम्पल क्वेश्चन पेपर है जो आईसीएमआर की वेबसाइट पे अवेलेबल है, वो मैं भी उसको दिखा के आपसे उससे डिस्कस करूंगा। इसके बाद रिजर्वेशन ऑफ सीट्स जो भी चलती है वो उसी हिसाब से यहाँ पर भी फॉलो करते हैं ये लोग, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा जो आपका, अ, लैंग्वेज ऑफ पेपर इंग्लिश है, 2 घंटे का पेपर है, ये इम्पोर्टेंट चीज़ है। 120 मिनट्स का पेपर होता है, निगेटिव मार्किंग यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। और क्वालिफाइंग मार्क्स वही है, बोथ सेक्शन को मिला के आपको 55% लाना होगा, ठीक है। सब्जेक्ट कवर जो किए जाएंगे तो आपको इस त-, इसी लिहाज से पढ़ना है कि आपको microbiology, veterinary science, biochemistry, bio, botany, इन सब चीज़ों से ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछते हैं। तो ये इनका एक सिलेबस है, आप इसी को ही सिलेबस मानिए। इसके बाद जो आपका 3 दिन में ये अपना वेबसाइट पे आप क्वेश्चन पेपर देकर आएंगे तो वो अपलोड कर देंगे, तो आप उससे फिर चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ तक हो गई है।
ठीक है, तो खैर ये सब तो आपका जब भी आएगा वो उसी के अकॉर्डिंग होगा। तो अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपके लिए है कि मैं आपको सिखा रहा हूँ कि कैसे आपको क्या देखना है, तो इस वेबसाइट पर जब आप आईसीएमआर की वेबसाइट पर यहाँ पे जाएंगे तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। यहाँ पर एक इनका सैम्पल पेपर अपलोड है, ये देख सकते हैं आप, पेपर ऑफ ICMR-JRF। तो जब आप इसको डाउनलोड करेंगे तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने डाउनलोड कर रखा है। तो जब आप इसको डाउनलोड करते हैं तो ये इस तरीके का ये पेपर आपसे आपके सामने आता है। तो ये हालांकि अभी तो तीन साल के पेपर अवेलेबल हैं, तो आप उससे भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो हालांकि ये पहले ओ एम आर बेस्ड होता था तो काफ़ी डिफरेंट प्रोसीजर था, बट अब तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है। तो जैसे कि जो एप्टीट्यूड की अगर हम बात करते हैं जो कि कंपलसरी रहेगा, उसमें मोलैलिटी पहला क्वेश्चन जैसे उन्होंने दिया मोलैलिटी, तो ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, मोलैरिटी मोलैलिटी, और इनकी एक्सपेक्टेशंस भी ठीक है कि आप रिसर्च करने जा रहे हैं तो कल को आपको बफर सोल्यूशन बनाना होगा, तो ऐसा ना हो कि आपको मोलैरिटी और मोलैलिटी ही नहीं पता है, ठीक है। तो ये ऐसे बेसिक क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं, ठीक है। ये जैसे कि इन्होंने थोड़े से इन्होंने बायोस्टैट्स के क्वेश्चन उठाते हैं, बट फिर मैं वही बात बोलूँगा कि आपको आती है तो आप कीजिए, नहीं आती है तो आपको जो आती है सिर्फ उसी को करिए, ठीक है। कोई आपको इंडिविजुअल थोड़े ना क्वालिफाई करना है। फिर एस्प्रिन कहाँ से आप आइसोलेट करते हैं, तो ये मैंने अपने इम्यूनोलॉजी के लेक्चर में मैंने कवर किया है, जहाँ पे आपको बताया है, ठीक है। आइसोटोप, आइसोबार, ये सारी चीज़ें आप पढ़ते हैं। तो जो ये सब जनरल फिनोमिना आपने पढ़ा होगा, branch of science deal with the cancer, ठीक है। तो कुछ आसान क्वेश्चन भी हैं, कुछ टफ क्वेश्चंस भी होते हैं। तो इस तरीके से इन्होंने दस क्वेश्चन का सैंपल दिया हुआ है और रिमेनिंग आप देख सकते हैं कि लाइफ साइंस जब आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक पर आएंगे तो आपसे इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल हैं। और ये एक पर्टिकुलर क्वेश्चन जहाँ को मैंने जब फ्रैप और फ्रेट पढ़ाया था तो मैंने वहाँ पे फ्लोरेसेंस को कवर किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वही एग्जैक्ट क्वेश्चन है, when a molecule absorb light of a particular wavelength and contribute to emit light of higher wavelength for a considerable time after excitation. तो इस फिनोमिना को क्या कहेंगे? तो ये दो तरीके होते हैं, फॉस्फोरिसेंस एंड फ्लोरेसेंस। तो अगर मैंने बताया ना कि लो मतलब जितने वेवलेंथ की एब्जॉर्ब करेंगी उससे ज़्यादा की वो एमिट करती है, तो यही प्रोसेस होता है, ठीक है। बट फ्लोरेसेंस तब होता है कि जब तुरंत खत्म हो जाएगा वो प्रोसेस, लेकिन अगर वो कुछ देर तक रेजिस्ट करेगा तब हम उसको क्या बोलते हैं, फास्फोरिसेंस बोलते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट आंसर है। तो ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो आपको तुरंत बहुत ज़्यादा देर तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, अन्यथा आप बहुत टाइम इन पे नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो ये बात हमने कवर कर ली। हालांकि अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि हम किस-किस चीज़ों पे बात करने वाले थे। तो जैसा कि मैंने बेसिक इन्फॉर्मेशन को कवर कर दिया, सिलेबस को कवर कर दिया, पैटर्न ऑफ क्वेश्चन पेपर को कवर कर दिया। अब मैं जो यहाँ पे इम्पोर्टेंट बात करने वाला हूँ वो कट ऑफ को लेकर बात करने वाला हूँ कि आपको क्या सोच कर पढ़ाई करनी चाहिए।
ठीक है। क्या सोचकर आपको ये देखना है कि मतलब अ, कितने नंबर का हमें अप्रोच रखना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और इसको आप थोड़ा ध्यान से समझिएगा कि जैसा कि मैंने डीबीटी के में भी बताया था कि बीच में 2020 में कट ऑफ बहुत हाई चली गई, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि चीज़ें नॉर्मल हो गई 2021 में भी, 2022 में भी, ठीक है। अब आईसीएमआर के साथ क्या चीज़ें अप्लाई होती है मैं उसको भी बता देता हूँ कि पहली बात जो मैं बहुत ध्यान से आप सुनिएगा इस चीज़ को, क्या-क्या फैक्टर हैं जो आईसीएमआर के कट ऑफ को निर्धारित करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो फैक्टर मेरे हिसाब से है कि अब आपका जो पेपर है वो देर से हो रहा है नॉर्मल टाइम से, ठीक है। पहले ये पेपर जुलाई में होता था, ठीक है। कोविड में जब एक बार पेपर हुआ 2020 में, तो वो पेपर दिसंबर में हुआ, ठीक है। अगर आप उसकी भी अभी मैं आपको कट ऑफ दिखाऊंगा, ठीक है, तो उसकी कट ऑफ इंक्रीज करी, ठीक है, सडन इंक्रीज की, शायद 68% जो था वो जनरल की कट ऑफ थी। हालांकि लोग ऐसा बोलते हैं कि भाई कट ऑफ इसमें देते नहीं है, बट भाई ऐसा नहीं है। अगर आप बुद्धि लगा के यहाँ पे आप देखना चाहो, ठीक है, तो जैसे कि मान लीजिए कि ये आपको दिया गया है लिस्ट, तो आप इसमें से देख लो ना कि क्या नाम है कि सबसे लास्ट में परसेंटेज उस कैटेगरी में कितने परसेंट पे है, ठीक है। तो जैसे कि ये 2021 का रिजल्ट है और ये 2020 का रिजल्ट है। तो जब आप 2020 में देखोगे तो मैं केवल अभी जनरल को ही देख रहा हूँ, तो जनरल में आपको 68 जो होगा वही आपको दिखेगा, ठीक है। जैसे ये एक बच्चा है जिसका 69.60 है, ठीक है। तो इस तरीके से कट ऑफ है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं, जैसे ये 69% है, 69.80 है, ठीक है। तो इस तरीके से ये नंबर आए थे एग्जाम में, ठीक है। तो मैं क्या बता रहा था, हाँ, तो यहाँ पे कट ऑफ जो थी वो इंक्रीज गई, लेकिन 2021 में क्या हुआ कि ये पेपर थोड़ा सा अब इन्होंने सितंबर में शिफ्ट कर लिया है, तो क्या हुआ कि कट ऑफ थोड़ी सी डिक्रीज हुई, मतलब श-, अ, कह सकते हैं 67 के आसपास कट ऑफ थी, ठीक है। 1% का फ़र्क पड़ा है, अगर आप इसमें देखना चाहें तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो आप देखेंगे रिजल्ट सिक्सटी, अ, ये 2021 में, ठीक है। तो 2021 में जो जनरल का जो लास्ट बच्चा है, जो इस बार इन्होंने सीक्वेंस लगा दिया था, तो 67% है, ठीक है। तो वही मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे 68 के आसपास था और यहाँ 67 था, तो 1% का यहाँ पे गिरावट आया, ठीक है। बट क्या है कि आप एक मानसिकता बना लेते हैं कि 68 इस बार गया है तो हम 70% एग्जाम करते समय करेंगे। भैया ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। जैसा आपको लगे जितना आए उतना सही सही करो, ज़्यादा वहाँ पे आइंस्टीन नहीं बनना है, ठीक है।
अब मैं भी ये भी बताऊंगा कि आपको इस दौरान क्यों कट ऑफ इंक्रीज हुई और क्या आपको टारगेट अब रखना है। तो पहला पेपर फैक्टर तो ये हो गया कि आपका जुलाई में एग्जाम कंडक्ट हो रहा है, ठीक है, जुलाई में एग्जाम कंडक्ट हो रहा है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है यहाँ पर कि मतलब जब आप ये एग्ज़ाम जब पहले 2019 तक होता था, ठीक है, तो आप उन चीज़ों से नहीं प्रेडिक्ट कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर दो इंपॉर्टेंट फैक्टर थे कि जो एग्ज़ाम के सेंटर थे, ठीक है, एग्ज़ाम के सेंटर थे वो क्या थे, वो लिमिटेड थे, 12 सिटी में होती थी। अगर मैं यूपी की केवल बात करूं तो ये पेपर बनारस में होता था, मतलब वाराणसी में, ठीक है। तो आप खुद ही सोचिए जब एग्ज़ाम सेंटर कम है तो बहुत सारे बच्चे जो वाकई में चाहते थे पेपर देना, बट होता है कि कोई इंसान नहीं अफोर्ड कर सकता है। एक तो इनका फॉर्म महंगा, प्लस जाने आने का खर्चा, या उस टाइम पर कुछ प्रॉब्लम हो गई, मान लीजिए किसी ने टिकट भी किया लेकिन उसकी ट्रेन कैंसिल हो गई। तो ये सारे फैक्टर्स भी होते थे कि जो थोड़ी सी संख्या कम करते थे बच्चों की, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। दूसरी इंपॉर्टेंट फैक्टर ये है कि अब मैं ये बता रहा हूँ कि ये तो इसके चीज़ें हो गई। अब कुछ चीज़ें जो आपके लिए फेवरेबल है, वो क्या फेवरेबल है कि पेपर तो आपका 2 ही घंटे का है, लेकिन यहाँ पे जो 2019 में बच्चे थे उनको क्या करना पड़ता था, उनको ओ एम आर सीट भरनी पड़ती थी। ओ एम आर सीट समझ रहे हैं, हालांकि अभी तो नए वाले बच्चे होंगे वो तो ऑनलाइन पेपर ही देते जा रहे हैं, या कभी आपने अगर NEET का भी पेपर दिया होगा तो इतना तो आप मेरे बात से सहमत होंगे कि 2 से 4 मिनट में बहुत ही जो बच्चा बहुत ही मज़ा हुआ होगा, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, इतना मिनट तो आपको ओ एम आर सीट में जो आप नाम पता गांव देश लिखते हैं ना, उसमें तो जाएगा ही जाएगा, और बाकी जब आप लास्ट में बबल भरते हैं उसमें भी टाइम कंज्यूम होता है। तो ये एक था कि चीज़ें जो होती थी वो कठिन थी 2019 में, मतलब कठिन मैं नहीं कहूँगा, मतलब फिर भी थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता था, क्योंकि अगर आपका एक गोला खराब हुआ तो आपका पूरा जो होता था, नहीं था कि मान लीजिए कभी-कभी ऐसा होता है कि 20 के सामने ये गोला था, लेकिन हम जल्दबाजी में, हमें आता था क्वेश्चन सब कुछ हमने पेपर पे टिक किया, लेकिन गोला भरते समय हमने 20 वाले का आंसर 21 में चपेट दिया और वो पूरा सीक्वेंस ही खराब हो गया। तो ऐसे बहुत सारे चीज़ें होती हैं आज भी एग्जाम्स में, ठीक है। लेकिन अब ये जो एरर पॉइंट था, ठीक है, ये जो ओ एम आर सीट का एरर पॉइंट था वो आपके लिए ख़त्म कर दिया गया है, क्योंकि आपके लिए ऑनलाइन हो गया है, ठीक है। तो जब आप कंप्यूटर पे, तो ये तो कोई एरर का चांस ही नहीं है, वहाँ पे नेम वगैरह सब लिखा ही है, कुछ भी आपको फिल नहीं करना है। तो जो 2 घंटे के टाइम है वो आपका पूरा का पूरा आपका ही टाइम है, राइट। तो ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैंने अभी आपको बताई हैं कि जो एग्ज़ाम के कट ऑफ में वेरिएशन लाते हैं, ठीक है। और नौ पहली बात तो ये नॉर्मल से डिले हो रहा है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आपका ऑनलाइन हो गया तो कुछ चीज़ें ठीक हो गई, और थोड़ी बहुत जो आपका ये कट ऑफ इंक्रीज हो रहा है उसका कारण क्या है, उसका कारण ये है कि मैं आपको उसको समझा देता हूँ। उसका कारण क्या है, उसका कारण ये है कि चीज़ें अवेलेबल हो गई हैं, चीज मतलब पहली बात तो 2020 में जब हुआ तो वो आपको ज़्यादा टाइम मिला, कोविड की वजह से बच्चे एक्यूमुलेट कर गए, जो मैं बार-बार बोलता हूँ। उसके बाद क्या हुआ कि मतलब आप खुद ही सोचिए कि पहले बहुत लोग ऐसे होते थे जो आईसीएमआर एग्ज़ाम को जानते भी नहीं थे कि ICMR-JRF भी कोई एक एग्ज़ाम होता है, ठीक है। तो चीज़ें टेक्नोलॉजी बढ़ी, ठीक है। यूट्यूब पे आप देख सकते हैं, सर्च मारेंगे आपको हज़ार वीडियो मिल जाएंगे इसके रिगार्डिंग, ठीक है। लेकिन आप उसमें नोटिस करेंगे तो मैक्सिमम वीडियो आपको 2 साल पहले के ही अपलोड किए हुए मिलेंगे। तो री-, रिसेंट में ही ये चीज़ें जो हुई वो बहुत ज़्यादा ही मतलब लोगों के पता चली, और आज भी बहुत सारे ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट है जो आईसीएमआर को टारगेट भी नहीं करते हैं, ठीक है। वो केवल CSIR बेस्ड ही पढ़ाई कराते हैं। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हुई हैं। लोगों को अब इस एग्ज़ाम के बारे में पता चला है, कंटेंट्स अवेलेबल हैं, बुक्स भी आपको मिल जा रही हैं पढ़ने के लिए, ठीक है। बहुत सारे टेलीग्राम चैनल है जहाँ पे आपको सर्च भी नहीं करना है, आराम से आपको केवल डाउनलोड करना है और पढ़ाई करनी है, ठीक है। तो खैर ये सब तो एक ओवरऑल सीन मैंने आपको बता दिया कि 2020 की कट ऑफ क्या हुई, ठीक है। 2019 में क्या हुआ, मैं बार-बार आपको बोलता हूँ, ये आप हटा दीजिए दिमाग से कि इसमें क्या हुआ था, इससे अब आपको कोई लेना देना ही नहीं है, क्योंकि वो पेपर का तरीका ही अलग था, टाइम अलग था, समय अलग था, दौर अलग था, ठीक है। 2020 में क्या हुआ, कोविड की वजह से क्या हुआ, चीज़ें जो हुई वो अनएक्सपेक्टेड हुई, वो चाहे आप डीबीटी का एग्जाम उठा के देख लीजिए, चाहे आप किसी और का उठा के देख लीजिए, ठीक है। 2021 में ये थोड़ा सा नॉर्मल हुआ, ठीक है। और 2022 में भी मैं कह रहा हूँ कि उसी के आसपास ही रहेगा, कोई ड्रास्टिक चेंज नहीं होने वाला है। तो मेरा जो आपका सजेशन है कि आपको इस एग्जाम में क्या अप्रोच रखना है, ठीक है। तो जो आपको अप्रोच रखना है, पहला जो आप पेपर देते समय, या अभी भी मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आपको उतनी तो क्वेश्चन आपको करने ही करने हैं कि आपके 55% हो जाए, मतलब 70 नंबर का पेपर कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप सोचिएगा कि हम उसमें कितना और एड ऑन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो कट ऑफ है, जैसे कि 2019 वगैरह में भी 63, 64 इसी सब के आसपास रहती थी, तो इसका जो कट ऑफ है वो नो डाउट थोड़ा सा हाई रहता ही है। तो आपको एटलीस्ट ग्रेटर देन 60% आपको रखना ही रखना है अपना अप्रोच, ठीक है। 60% या मैं कहूँगा 62% का, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने 63% किया और आपने दिमाग में बैठा लिया कि नहीं भाई इस बार 67 गया था तो मैं अब निगेटिव कर दूं, ऐसा सब बिल्कुल नहीं करना है। क्या पता चीज़ें नीचे आ जाएं, बट हाँ अगर आपको आती है तो आप 67 तक जाइए और ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए, बट निगेटिव मत करिएगा। तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हो गई। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, खैर ये तो बात की बात है, ये तो मैं आपको 2 दिन पहले भी बताऊंगा कि आपको कैसे क्या पेपर देते समय क्या अप्रोच रखना है। अभी क्या है कि आपका 2 एग्जाम साइमल्टेनियसली है, तो दोनों को साथ लेके चलिए।
आईसीएमआर के लिए आपको क्या करना है, ठीक है, नाम में ही मेडिकल छुपा हुआ है, ठीक है, तो इन चीज़ों को ज़रूर पढ़िएगा कि जो चीज़ें आप कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हैं उसमें अगर जो मेडिकल से रिलेटेड चीज़ें दी गई है, मेडिकल का मतलब जो ह्यूमन हेल्थ को डायरेक्ट इफेक्ट करती है, ठीक है, इसमें जो आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है, आपके सिलेबस जो भी होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल आप मॉलिकुलर बायोलॉजी खूब अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है, मॉलिकुलर बायोलॉजी पढ़िएगा, ठीक है, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन, लैक ओपेरॉन तक की जो स्टोरी जाती है वो आपका एकदम क्लियर होना चाहिए, क्वेश्चन ये पूछते हैं, ठीक है। दूसरा इम्यूनोलॉजी, जो कि मेरे ही चैनल पे अपलोड है सारे वीडियो, ठीक है, उसको आप देखिएगा, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इम्यूनोलॉजी आपसे क्वेश्चन ये पूछते हैं। बायोकेमिस्ट्री आपको पढ़नी है, ठीक है, बायोटेक्नोलॉजी आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है, माइक्रोबायोलॉजी से ये क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है, माइक्रोबायोलॉजी पढ़ के जाइएगा, ठीक है, मेडिकल और ख़ास तौर से मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी पढ़िएगा, मतलब जो भी आपके बैक्टीरिया वगैरह होते हैं कि जो हेल्थ से रिलेटेड है, कौन से डिजीज़ कॉज करते हैं, ठीक है, ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है, तो ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसके अलावा टूल्स टेक्निक से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, तो ये कोई ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछते हैं कि मतलब इनका जो लेवल है ना, ये आपसे ये नहीं पूछेंगे कि कोई अमाइनो एसिड का सीक्वेंस है तो किस पोजीशन पे हो रहा है, मतलब इनको 59 पे फास्फोराइलेशन हो रहा है कि 60 पे हो रहा है, ये इस बात में इंटरेस्टेड नहीं है। ये बस ये जानना चाहते हैं कि आपको ये पता है कि मान लीजिए कि कोई म्यूटेशन हो रहा है तो वो किस जगह पे हो रहा है, बस ये आपसे ये जानना चाहते हैं, ठीक है। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और कुछ बेसिक चीज़ें हैं, जैसे मैंने फिंगर प्रिंटिंग, फुट प्रिंटिंग या आजकल आपका क्राइस्पर कैस चल रहा है सिस्टम, ठीक है, तो यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। मतलब आप समझ रहे हैं ना, मैं आपको हिंट दे रहा हूँ, अभी मैं आपका इंस्टेंट वीडियो बना रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है कि मैं जो यहाँ पे लिख दिया या कुछ मैंने छोड़ दिया तो मतलब नहीं आएंगे क्वेश्चन, ऐसा नहीं है। बट आप समझ रहे हैं ना इस बात को कि कहाँ से आपको पढ़ाई करनी है, किस टॉपिक्स को आपको उठाना है, ठीक है। इसके अलावा आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी जैसे कि हार्मोन्स वगैरह हो गए, ठीक है, इन चीज़ों पे कमांड करनी है बस। अब जब आप पढ़ लेंगे तो इनके रेफरेंस में आपको थोड़ा सा बॉटनी कम पढ़ के जाना है, ठीक है, हालांकि ऐसा नहीं कि नहीं आएगा, बट फिर भी आपको थोड़ा सा बॉटनी कम पढ़ के जाना है। तो आप इस हिसाब से चीज़ों को पढ़ाई करिए, ठीक है। Immunology, biochemistry, molecular biology, cell biology से क्वेश्चन ये पूछते हैं, ठीक है। बाकी सेल सिग्नलिंग से क्वेश्चन आपको मिलता है, ठीक है, सेल सिग्नलिंग से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि जो मतलब इन चीज़ों को आपको ज़्यादा पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है। और पिछले 4 साल के पेपर को आप रिवाइज करिएगा, ठीक है, उनको सॉल्व करिएगा, उसी से ही आपको क्लियर हो जाएगा कि ये एग्जाम में कैसा पूछने वाले हैं क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। बाकी मैं एक सेपरेट मतलब आपको मैं अवेलेबल करा दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल लक्ष्य जेआरएफ पर, मतलब एक तरीके का सिलेबस लिखकर मैं अपलोड कर दूंगा कि आपको क्या-क्या इनके लिए स्पेसिफिक चीज़ों को पढ़ाई करनी है। तो इन्हीं चीज़ों में सारी चीज़ें आ गई हैं कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। बाकी जैसे कि कुछ चीज़ें हैं कि उन्होंने लिखा था मलेरिया वगैरह, तो ये सब भी आप एडिशनल पढ़ लीजिएगा कि मलेरिया है, लीशमानिया है, ठीक है, या फाइलेरिया है, तो ये सबसे छोटे-मोटे क्वेश्चन आपसे ज़रूर पूछते हैं, ठीक है। बाकी सेक्शन ए, हाँ, इंपॉर्टेंट चीज़ जो अभी आपका छूट रहा था कि सेक्शन ए के लिए आपको क्या करना है, तो आपको कुछ स्पेसिफिक नहीं करना है। सेक्शन ए के लिए आप एक काम करिएगा, आप थोड़े से केमिस्ट्री, ठीक है, केमिस्ट्री और फिजिक्स एनसीईआरटी की बुक जो होगी, अगर आपने जितना भी, मतलब मैं ये नहीं कहूँगा आप नई टॉपिक उठा लीजिए, जो भी आपने आज तक पढ़ लिख रखा हुआ है उसको क्या कीजिएगा, उसको एक बार रिकॉल कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे कि न्यूक्लियस, न्यूक्लियर बायोलॉजी हो गई, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की डिस्कवरी वगैरह थी, जो थॉम्सन वगैरह का मॉडल था, तो ये सारी चीज़ों को आप जरूर रिवाइज करके जाइएगा इनके पेपर में, ठीक है। तो सेक्शन ए के लिए आपको यही करना है, और उसके अलावा जो आपके लिए हर चीज़ों का जो एक रामबाण होगा वो आपकी एनसीईआरटी होगी, ठीक है। तो कोशिश करिएगा कि एक बार आप एनसीईआरटी जरूर रीड कर लीजिएगा, ठीक है। या आपके पास कोई भी अगर और भी बुक्स अवेलेबल होगी, कोई मेडिकल वगैरह की बुक्स अवेलेबल होंगी, तो आप उनको भी एक बार रीड कर लीजिएगा, ठीक है। जो आप कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में देखते होंगे बहुत सारी अच्छी-अच्छी बुक्स अवेलेबल हैं, तो उनको रीड ज़रूर करके जाइएगा। तो ओवरऑल यही सबसे क्वेश्चंस आने वाले हैं एग्जाम में, ठीक है। तो जो आपके डाउट्स थे वो मैंने यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश की है। बहुत सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पे कवर कर दिया है, बहुत चीज़ों से आपको अवगत करा दिया कि कैसे आपको चीज़ें समझनी है, क्या-क्या चीज़ों को रिकॉल करना है, कैसे आपको अप्रोच रखना है, ठीक है। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आपको मेरे चैनल पे यहाँ पे जो आप देख सकते हैं, इस चैनल पे मैंने बहुत सारी चीज़ें अब अपलोड कर रखी हैं। छोटे-छोटे क्वेश्चंस जो एग्जाम में आपसे प्रेयॉन्स पूछे जाएंगे, ठीक है, माइकोप्लाज्मा से क्वेश्चंस आते हैं, सब बैक्टीरियल बायोलॉजी से रिलेटेड है, तो ये सब चीज़ों को आप जाके रिकॉल कीजिए, डेली देखिए, ठीक है। बाकी हर एक लेक्चर में मैंने कुछ ना कुछ बहुत अच्छी-अच्छी चीज़ें बताई हुई है, कॉन्सेप्ट क्लियर किया हुआ है। इम्यूनोलॉजी, सेल सिग्नलिंग जो कि मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि मैंने ख़त्म कर दिया है, बायोसिंथेटिक पाथवे मैंने स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो इन सबको करिए, तैयारी करिए, जो भी बुक्स आपके पास अवेलेबल है मैक्सिमम से मैक्सिमम पढ़िए, क्योंकि बायोलॉजी जो है वो रिवीजन का खेल है, जितना आप ज़्यादा रिवाइज करेंगे उतना ज़्यादा ही आपका इफिशियंसी अच्छी आएगी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है। बाकी कुछ ऐसा रॉकेट साइंस नहीं पूछने वाला है, एक नॉर्मल एग्जाम है जो आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है, ठीक है। तो पूरी शिद्दत के साथ लग जाइए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। बाकी कुछ भी अगर आपको नहीं समझ में आया है या आपकी कोई स्पेसिफिक डिमांड है कि आपको इसको स्पेसिफिक टॉपिक पे लेक्चर चाहिए, तो जितना मेरे से हो सकेगा मैं उसको अवेलेबल कराने की आपकी कोशिश करूंगा।
ठीक है। बाकी इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाकी जो भी होता है आप इसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और आई होप कि आपके मैक्सिमम डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। बाकी जो रिमेनिंग होंगे वो भी मैं क्लियर करूंगा। बस आपको अपनी बात को बतानी होगी कमेंट सेक्शन में कि हाँ भाई मुझे ये समस्या आ रही है या मैं इसके लिए क्या अप्रोच करूँ, ठीक है। बाकी ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you very.